हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो मैं लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी, जैसे कि आप देख सकते हैं mutton stew की रेसिपी है जो कि खड़े मसालों से बनकर तैयार हुआ है। तो आज हम बहुत ही कम टाइम में बनाएंगे और बहुत ही कम मसालों से बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा माशाल्लाह अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। एक बार रेसिपी ट्राई ज़रूर करिएगा। जितना कि ये देखने में अच्छा है ना, तो उससे कहीं ज़्यादा खाने में अच्छा है। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है उसके लिए आधा किलो mutton का गोश्त है जो मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। आप देख सकते हैं मेरा आधा किलो है। अगर आप ज़्यादा लेना चाहते हो तो आप ज़्यादा ले लें। मैंने लिया है चार से पाँच चम्मच भर भर के अदरक लहसुन का पेस्ट है। जैसे कि आप देख सकते हैं कटोरी काफ़ी भरी हुई है। मैंने लिया है चार से पाँच बड़े साइज़ की प्याज जो कि मैंने काट लिया है बारीक, आप देख सकते हैं। अब हम कुछ खड़े गरम मसाले लेंगे, जिसमें मैंने लिया है एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच ली है मैंने काली मिर्च, दो से तीन तेज़ पत्ते ले लिए हैं, दो दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं मैंने, थोड़ी सी जावित्री ली है, जावित्री के दो टुकड़े हैं, दो बड़ी इलायची है, पाँच छोटी इलायची है, दस से बारह लौंग हैं, पाँच खड़े मिर्चें हैं मेरे। अगर आपके घर में स्पाइसेस ज़्यादा पसंद करी जाती है तो मिर्चें आप थोड़ा सा बढ़ा लें। अब मैंने एक कुकर ले लिया है, उसको चढ़ा दिया है, गर्म हो गया है। उसमें डालेंगे हम दो चम्मच भर भर के ऑयल। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम उसमें डालेंगे अपनी कटी हुई प्याज जो मैंने काट कर रखा था पहले ही। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमको, बस इतना ही रखना है, थोड़ा सा कच्ची दिखे और थोड़ा सा ब्राउन। अब हम इसमें अपना ऐड कर देंगे खड़े गरम मसाले पूरे और मिक्स करेंगे अच्छे से। थोड़ी देर इसको फ्राई करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना गोश्त। गोश्त आप बीफ का भी ले सकते हैं, मैंने mutton लिया है, लेकिन आप बीफ का भी इस तरह से बना सकते हैं, बहुत अच्छा बनता है वो भी। अब हम अच्छे से इसको तलेंगे। गोश्त हमारा अच्छे से फ्राई होना चाहिए ताकि इसकी स्मेल बिल्कुल भी ना आए और निकल जाए पूरी तरह से, इसलिए हम बहुत अच्छे से इसको करेंगे, तलेंगे। आप देख सकते हैं गोश्त हमारा फ्राई हो गया। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। गाइस बहुत कम मसाले पड़ते हैं इसमें, ज़्यादा मसालों की ज़रूरत है ही नहीं, बस इतने ही मसाले पड़ने हैं इसमें, बहुत कम ही चीज़ों से बना है ये। तो अब हम इसको अदरक लहसुन को भी बहुत अच्छे से भूनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और इसको अच्छे से भूनेंगे।
गोश्त हमारा अच्छे से भुन गया है, देख सकते हैं आप। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी, जो कि मैंने एक ही गिलास डाला है। अगर आपको कम लगता है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन मैंने एक गिलास डाला था। अब हम इसको बंद करके तीन से चार सीटी आने तक पकाएंगे। तीन से चार सीटी आ गई है। अब हम देख लेते हैं। गोश्त को छूकर देखते हैं कि गला है कि नहीं। ये देखिए गाइस, बहुत अच्छे से गल गया है। अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। गोश्त हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है, आप देख सकते हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। और आपने देखा है कि कितने कुछ मसालों से ही बस बन गया है। आजकल बकरा ईद चल रही है तो लोगों के पास इतना टाइम नहीं है, तो बहुत ही झटपट से बनने वाली डिश है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, घर पर बनाइएगा, सबको पसंद आएगी, बहुत पसंद आएगी, आपकी बहुत तारीफ़ होगी। देख सकते हैं आप माशाल्लाह कितना अच्छा लग रहा है देखने में, और उससे ज़्यादा कहीं खाने में भी अच्छा था वो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताया करिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।